Hello everyone, welcome to Prajjwal classes. आज हम लोग इस वीडियो में लोअर पीसीएस जो आपका 28 जुलाई को हुआ है तो उसके हम लोग जीएस के क्वेश्चन को करेंगे, जो कि आपके 50 क्वेश्चन होंगे। और आपकी होने वाली जो लोअर पीसीएस एग्जाम होने वाला है तो उसी के आधारित पे आपको इन क्वेश्चन से पता चल जाएगा कि आपके आगामी परीक्षा में लोअर पीसीएस में कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में किस स्थान को रामासर स्थल के रूप में नामित किया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, ऊपरी गंगा नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेराइट तथा इडालूसाइट उत्तर प्रदेश के किस जिले में पाए जाते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, सोनभद्र। ये आपके यूपी स्पेशल के क्वेश्चन है। उत्तर प्रदेश के चार से पांच क्वेश्चन पूछे जाते हैं उत्तर प्रदेश की सभी परीक्षाओं में। निम्नलिखित में से बाघों के संरक्षण से संबंधित कौन सा स्थल उत्तर प्रदेश में स्थित है? तो कौन सा स्थित है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, अमनगढ़। सारिका जो है आपका राजस्थान में, जिम कार्बेट आपका उत्तराखंड में और पन्ना आपका मध्य प्रदेश में। बुद्ध ने डैश में अपना पहला धर्मोपदेश देते हुए अपने मत की आधारशिला रखी थी। तो बुद्ध ने सर्वप्रथम अपना पहला धर्मोपदेश कहाँ दिया था? तो इसका राइट आंसर है option D, Sarnath. Next question है, निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट द्वारा आगरा के किले का निर्माण किया गया था? आगरा के किले का निर्माण किया गया था, तो इसका राइट आंसर है option B, Akbar. Next question है, 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या के संबंध में उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला सबसे बड़ा है? कौन सा जिला सबसे बड़ा है उत्तर प्रदेश का? तो उसका राइट आंसर है option A, Allahabad. Next question है, प्राचीन पुरुषों द्वारा चाक से बनाए गए चित्र अथवा गहरे लाल रंग के चित्र उत्तर प्रदेश के डैश जिले से अत्यधिक मात्रा में पाए जाते हैं। तो कहाँ पर पाए जाते हैं? तो मिर्जापुर में पाए जाते हैं। तो उसका राइट आंसर है ऑप्शन बी। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कानपुर के नेता कौन थे? यानी कि अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी तो उसमें कानपुर से नेतृत्व किसने किया था? तो उसका राइट आंसर है option C, Dada Saheb. Next question है, निम्नलिखित में से राष्ट्रीय नेता poverty and British rule in India के लेखक कौन है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, दादा भाई नौरोजी। काफ़ी पेपर हार्ड नहीं आया है जीएस का, इसमें सिंपल है और कुछ क्वेश्चन इसमें जो आपके करंट हैं तो एक दो क्वेश्चन है ही है, बाकी पेपर काफ़ी सिंपल आया हुआ है। अठारह सौ इक्यासी में केसरी अखबार की स्थापना किसने की थी? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, बाल गंगाधर तिलक। अगर आप लोग पीसीएस की तैयारी करते हैं और घटना चक्र आती है, अगर उससे आप लोगों ने क्वेश्चन किए होंगे तो काफ़ी रिपीटेड है, घटना चक्र के क्वेश्चन पूछे गए इसमें। वर्ष 1904 में किसने क्रांतिकारियों की गोपनीय समिति के रूप में अभिनव भारत का आयोजन किया गया था? तो उसका राइट आंसर है option A, B D Savarkar. वर्ष 1905 में बंगाल के विभाजन के दौरान भारत के वायसराय कौन थे? तो राइट आंसर है ऑप्शन ए, लॉर्ड कर्जन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस क्रांति द्वारा the philosophy of the Bam नामक पुस्तक लिखा गया था? यानी बम के दर्शन नामक की पुस्तक किसने लिखी थी? तो इसका राइट आंसर है option B Bhagwati Charan Bora. Next question है, निम्नलिखित में से किस ब्रिटिश मिशन योजना ने पाकिस्तान की मांग को अमान्य कर दिया गया था? यानी किस मिशन के तहत किया गया था? तो उसका राइट आंसर है ऑप्शन सी कैबिनेट मिशन के तहत। किसने घोषणा की थी 30 जून 1948 तक ब्रिटिश द्वारा भारत को स्वतंत्रता प्रदान कर दी जाएगी? तो इसका जो ब्रिटिश के प्रधानमंत्री थे क्लीमेंट एटली ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से 10 डिग्री चैनल अलग किए जाते हैं, यानी 10 डिग्री चैनल किन दो द्वीपों के बीच में है? तो उसका राइट आंसर है ऑप्शन बी अंडमान व निकोबार द्वीप समूह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा उत्तराखंड में स्थित नहीं है? कौन सा दर्रा उत्तराखंड में स्थित नहीं है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी शिपकिला। शिपकिला आपका कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में। लिपुलेख, नीति, माना और पुलिंगला, ये दर्रा तीनों आपके कहाँ पर स्थित है? उत्तराखंड में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प प्रायद्वीप में पश्चिम की ओर बहने वाली दूसरी सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो पश्चिम की ओर बहने वाली दूसरी सबसे बड़ी नदी आपकी होगी ताप्ती, और पहली सबसे बड़ी है नर्मदा। और पश्चिम की ओर बहने वाली नदियां कितनी है? तो आपकी चार हैं। तो उसको याद करने के लिए सिंपल सी ट्रिक आपको समानता लिखनी है। पहला कौन सी? साबरमती है, दूसरी आपकी माही है, तीसरी नर्मदा, चौथी आपकी ताप्ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चेंचू कबीले के लोग जो अधिकतर शिकार तथा जंगली उत्पादों की बिक्री पर निर्भर करते हैं, वे किस राज्य में पाए जाते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी आंध्र प्रदेश। मयूर गुड़ को हाल ही में भौगोलिक संकेत यानी जीआई पंजीकरण प्रदान किया गया है। मयूर भारत के डैश राज्य में स्थित है। तो इसका राइट आंसर होगा जो मयूर गुड़ है वो आपका केरल में जीआई टैग प्रदान किया गया है। और आपको जीआई टैग से एक वीडियो अभी करंट में मैं बना दूंगा और जीआई टैग को आप लोग जरूर पढ़िएगा। हर कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछा जाना है, चाहे आपके आने वाले आगामी लोअर पीसीएस या रेलवे एनटीपीसी या एसएससी के एग्जाम में भी पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में प्रथम महिला पुलिस स्टेशन का उद्घाटन किया गया था जिसने हाल ही में पैंतालीसवीं वर्षगांठ बनाई है। तो कहाँ पर बनाई है? तो उसका राइट आंसर है ऑप्शन सी कोझिकोड में, कोझिकोड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिसंबर 2018 की उपलब्ध जानकारी के अनुसार किस राज्य में तांबा अयस्क का सबसे बड़ा भंडार है? 2018 के अनुसार तांबा का अयस्क सबसे बड़ा भंडार है। तो इसका राइट आंसर है option A Madhya Pradesh. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सी भूमि किसी भी देश के स्वामित्व में नहीं है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी अंटार्कटिका।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से हिंद महासागर का दूसरा सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? हिंद महासागर का दूसरा सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो ऑप्शन बी श्रीलंका और पहला मेडागास्कर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है, संविधान सभा द्वारा भारतीय संविधान को कब पारित किया गया था? राइट आंसर होगा ऑप्शन डी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। प्रत्येक दो वर्ष के बाद राज्यसभा के कितने सदस्य सेवानिवृत्त हो जाते हैं? तो उसका राइट आंसर है एक तिहाई, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक राष्ट्रीय पार्टी नहीं है? कौन सी एक राष्ट्रीय पार्टी नहीं है? और प्रेजेंट टाइम में कितनी राष्ट्रीय पार्टियां हैं? सात हैं। और कौन सी नहीं है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी द्रविड़ मुन्नेत्र राष्ट्रीय पार्टी का हिस्सा नहीं है। रिपीटेड क्वेश्चन है यूपी ट्रिपल एस सी में पूछा जा चुका है। रामनाथ कोविंद को वर्ष 2017 में भारत के किस नंबर के राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है? तो चौदहवें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, भारत के राष्ट्रपति द्वारा राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2019 और 20 के केंद्रीय बजट में महात्मा गांधी राष्ट्रीय मिशन नियोजन गारंटी कार्यक्रम के लिए कितनी धनराशि आवंटित की गई है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी साठ हजार करोड़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की संसद द्वारा हिंदू विवाह अधिनियम कब लागू किया गया? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी 1955। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने भारत में डैश की स्थापना की सिफारिश की जहां लोग सरल जीवन एवं उच्च सोच के आदर्श का अनुसरण करते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी आदर्श गांव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1 अप्रैल 2019 को इंटेलिजेंस सूचना हेतु इसरो द्वारा किस सैटेलाइट का प्रक्षेपण किया गया था? तो इसका राइट आंसर है option A E M I sat. Next question है, वर्ष 2018 में निम्नलिखित में से कौन सी टीम आईपीएल ट्रॉफी विजेता थी? वर्ष 2018 में चेन्नई सुपर किंग और वर्ष 2019 में मुंबई इंडियन किंग विजेता रही है, मुंबई इंडियंस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लो अर्थ ऑर्बिट में लाइव सैटेलाइट को सफलतापूर्वक नष्ट करने वाला भारत दुनिया का डैश बड़ी शक्ति बन गया है। तो कौन सी बड़ी शक्ति बन गया, कौन सी नंबर की? तो उसका राइट आंसर है ऑप्शन सी चौथी। पहली कौन है? चाइना है, दूसरी यूएस है और तीसरी आपकी क्या है? रसिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सऊदी अरब के राजकुमार का नाम बताइए जिन्होंने फरवरी 2019 में भारत का दौरा किया था। तो इसका राइट आंसर है option C Mohammed bin Salman. Next question है, किस देश ने गुट निरपेक्ष आंदोलन की 18वीं मध्यवर्ती बैठक की मेजबानी की है, की थी? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए अजरबैजान।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भारत का वह कौन सा राज्य चाय का सर्वाधिक उत्पादक है और जहाँ चाय का कुल उत्पादन भारत के उत्पादन के लगभग तीन चौथाई भाग के समान होता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी असम और पश्चिम बंगाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसमें कॉफी का उत्पादन सबसे अधिक होता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी कर्नाटक। डैश मौसम के दौरान रबी फसल की खेती की जाती है। तो रबी की फसल कब की जाती है? तो सर्दी में की जाती है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस वर्ष को रा-, संयुक्त राष्ट्र द्वारा स्वदेशी भाषाओं का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में घोषित किया गया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी 2019। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी डैश पथ पर सूर्य की परिक्रमा करती है। तो किस पे करती है? अंडाकार। Option D is right answer. एक संसाधन के रूप में मिट्टी के कटाव और ह्रास को मिट्टी के संबंध में प्रमुख खतरा माना जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प मिट्टी के संरक्षण का सर्वोच्चतम उपाय नहीं? घास एवं पात से ढकना, ये है। आश्रय आवरण, ये भी है। तो ऑप्शन सी इसका होगा राइट आंसर, बारिश के पानी में बह जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र अमेरिका ने किस वर्ष दूसरे विश्व युद्ध में प्रवेश किया था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी 1941 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन क्वेश्चन है, वास्को डिगामा एक पुर्तगाली अन्वेषक ने वर्ष में भारत के समुद्री मार्ग की खोज की थी। तो कब की थी? चौदह सौ अट्ठानवे में। चौदह सौ अट्ठानवे में केरल के कालीकट पे वास्को डिगामा आया था। और दूसरी बार अगर पूछा जाए तो भारत कब आया था? तो 1502 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विशेष ओलंपिक विश्व खेल 2019 का आयोजन कहाँ किया गया था? सिंपल है, तो इसका राइट आंसर है option B Abu Dhabi. Computer mouse का आविष्कार किसने किया था? तीन से चार क्वेश्चन कंप्यूटर के भी पूछे गए जो कि सिंपल थे। तो कंप्यूटर माउस का आविष्कार किसने किया था? ऑप्शन ए डगलस एंगलबर्ट ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर कीबोर्ड में पेस्ट कमांड के लिए निम्नलिखित में से कौन सा शॉर्टकट प्रयोग किया जाता है? सिंपल है ये भी, option C control plus V. Next question है, विंडो में लॉग ऑन करने के बाद दिखने वाले प्रमुख स्क्रीन एरिया को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं? इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी डेस्कटॉप को कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भव्य जैन स्तूप के अवशेष को कंकाली टीला के पास खोद कर निकाला गया जो कि स्थित है, कहाँ पर स्थित है? तो उसका राइट आंसर है ऑप्शन सी मथुरा में। आपके 50 क्वेश्चन पूरे करवा दिए गए हैं। और अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं जीएस की, तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली सभी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।